दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। जैसा कि बिहार में निकाय चुनावों की घोषणा हो चुकी है, 10 और 20 अक्टूबर को चुनाव होगा और उसके दो दिन बाद यानी कि 12 और 22 अक्टूबर को नतीजे सामने निकल के आएंगे। लेकिन दोस्तों इस बार एक अहम बदलाव किया गया है। अभी तक नगर निकाय चुनाव बैलेट पेपर से होते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब ईवीएम से यह चुनाव कराने की तैयारी है और राज्य निर्वाचन आयोग ने इस संबंध में आदेश भी जारी कर दिया है, जिसके बाद से ही विपक्षी दल हमलावर हो चुके हैं। और वहीं विपक्षी दल कांग्रेस, जेडीयू, आरजेडी और हम हमलावर हो चुके हैं चुनाव आयोग पर और इस बदलाव को गलत बता रहे हैं और कह रहे हैं कि जब बैलेट पेपर से सही तरीके से चुनाव होते थे तो ईवीएम की क्या ज़रूरत थी। गौरतलब है कि ईवीएम का विरोध पहले भी होता रहा है और अब यहाँ पर सत्ताधारी दल बिहार में एक महारैली निकालने की तैयारी में है, जिसमें वह ईवीएम हटाओ बैलेट पेपर लाओ जैसे नारे लगाएंगे और ईवीएम के खिलाफ अपना विरोध भी दर्ज कराएंगे। आपको दोस्तों बताते चलें, एक बार फिर से मांग दोहराई जा रही है कि चुनाव आयोग अपना आदेश वापस ले और यह नया बदलाव इतना भी ठीक नहीं है और बैलेट पेपर से चुनाव ही कराए जाएं, क्योंकि उसमें गड़बड़ी की आशंका कम रहती है और ईवीएम पर भरोसा नहीं है। ये दोस्तों बड़ी खबर breaking news बिहार से निकल के आ रही थी नगर निकाय चुनावों को लेकर। आपकी क्या कुछ राय है खबर को लेकर? अगर आप भी बैलेट पेपर के समर्थन में हैं दोस्तों तो वीडियो को लाइक करके अपना समर्थन जरूर दर्ज करवाइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।